नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। samajwadi party के नेता Azam Khan को तगड़ा झटका लगा है। आजम और उनके परिवार की मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। फर्जी बर्थ सर्टिफिकेट मामले में अदालत ने Azam Khan, उनकी पत्नी Tanzeem Fatima और बेटे Abdullah Azam को सात सात साल की सजा सुनाई है, जिस पर akhilesh yadav ने भी नाराजगी जाहिर की है। इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Akhilesh yadav तो कह रहे हैं कि Azam Khan मुसलमान हैं, इसलिए उनके साथ अन्याय हो रहा है, इसलिए उनको सजा मिली है।
अगर akhilesh yadav को लगता है कि फर्जीवाड़ा करके कोर्ट से जो सजा मिली है वो मुस्लिम, हिंदू, ईसाई, सिख देखकर मिली है, तो ये उनकी सोच और मानसिकता को प्रदर्शित करता है।
बिल्कुल।
अगर akhilesh yadav अपने साथ सारे फर्जी मुस्लिम लीडर को रखे रहेंगे, जो धोखाधड़ी करने में, जो माफियागिरी फैलाने में, जो फर्जीवाड़ा करने में माहिर हो, तो फिर सजा भी तो मुस्लिम नेताओं को ही मिलेगी।
बिल्कुल।
Akhilesh yadav की पार्टी में जिस तरीके से मुस्लिम तुष्टिकरण के कारण मुस्लिम नेताओं को आगे बढ़ने का मौका मिला, ये लोगों को आगे नहीं बढ़ाते, नेताओं को आगे बढ़ाकर कहते हैं कि तुम मुस्लिम नेता हो तो तुम्हारे ऊपर ठेका है मुसलमानों से वोट दिलवाने का, इसलिए तुम लोग मुस्लिमों को बरगलाओ, बताओ कि akhilesh yadav, मुलायम सिंह यादव, ये लोगों के अलावा और कोई मुसलमानों के रहनुमा नहीं हो सकते।
जी।
इन लोगों ने आप के लिए ही काम करना शुरू किया है।
तो क्या akhilesh yadav इस मामले में भी तुष्टिकरण वाली राजनीति कर रहे हैं?
ये तुष्टिकरण की राजनीति ही तो है कि अगर सजा कोर्ट से मिली, सारे सबूत सामने पड़े हैं, उसमें से कोई इफ एंड बट नहीं है, क्लियर क्रिस्टल क्लियर है कि इन लोगों ने फर्जीवाड़ा किया है और अगर फर्जी किया है तो सजा मिलेगी, क्योंकि birth certificate, और birth certificate भी किस बात के लिए? अपने बेटे को विधायक बनाने के लिए। जब आप पढ़ाई लिखाई किए हो तो उसमें आपके जन्मतिथि का लिखा हुआ होता है कि कहां आप कैसे किस समय आपने एडमिशन लिया और उसके बाद टेंथ पास आउट कब हुए, उसके बाद आगे कब क्या-क्या डिग्रियां आपने ली है।
जी।
लेकिन इन लोगों ने क्या किया कि जब चुनाव लड़ना था स्वार विधानसभा सीट से, तो उस समय इन लोगों ने एक फर्जी सर्टिफिकेट बनाया, जन्म प्रमाण पत्र, उसमें उम्र को तीन साल छुपा लिया।
जी।
अब तीन साल उम्र, उम्र को छिपा लेंगे तो उसके बाद जो विपक्ष में बैठे हुए लोग हैं, जिसको आपने हराया है, वो सवाल उठाएगा।
और आकाश सक्सेना ने ये मामला दर्ज करवाया। दर्ज करवाने के बाद पहले तो इन्होंने जो सबमिट की अपनी डिग्री, वो डिग्री फर्जी निकला। तो उसके बाद ये हाईकोर्ट चले गए, हाईकोर्ट में भी डिग्री को फर्जी बताया गया।
जी।
अब पहले तो डिग्री फर्जी, उसके बाद ओरिजिनल birth certificate सामने आया। जब हाईकोर्ट से भी झटका लगा तो उसके बाद MP-MLA कोर्ट ने इन लोगों को सजा दी। और चूंकि लड़के का मामला है, यानी कि Abdullah Azam सर्टिफिकेट सिर्फ खुद बना के रख नहीं रखे थे, उसके माँ बाप की भी मर्जी इसमें थी और इन लोगों ने ही सर्टिफिकेट बनाने में अपनी भूमिका निभाई थी। अब इतने बड़े फर्जीवाड़े में सजा नहीं होगी तो क्या माफ कर दिया जाए?
बिल्कुल।
इससे पहले भी Azam Khan फंसे हैं और एक बार नहीं फंसे, कई मामलों में फंसे हैं। नब्बे से ज्यादा मुकदमे उनके खिलाफ हैं।
बिल्कुल।
Akhilesh yadav जितना भी चिल्ला चिल्ला कर कह ले कि Azam Khan को मुसलमान होने के कारण सजा दी जा रही है, लेकिन Rampur में जाकर ये देख लें कि मुसलमान Azam Khan के साथ है कि नहीं।
बिल्कुल।
अगर Rampur जैसे क्षेत्र में जहां मुस्लिम बाहुल्य इलाका है, जहां 50% के आसपास मुस्लिम हैं, उस जगह पर अगर Azam Khan को मिल रही सजा से मुसलमानों को परेशानी होती तो क्या Rampur में Azam Khan के लोगों की हार होती? क्या विधानसभा चुनाव हो या फिर उससे पहले लोकसभा चुनाव हो, इन चुनावों में samajwadi party की हार होती? वैसे में तो Azam Khan के साथ वहां के सारे मुसलमानों को होना चाहिए था, लेकिन वहां के मुसलमान जानते हैं ये जौहर ट्रस्ट बनाया, करोड़ों की हेराफेरी की, जिस पर इनकम टैक्स के छापे पड़े, कई दस्तावेज मिले कि किस तरीके से इन लोगों ने जौहर ट्रस्ट के नाम पर पैसा डाइवर्ट किया है।
जी।
यहां तक कि सरकार में रहते हुए, मंत्री रहते हुए इन्होंने अन्य विभागों का पैसा उसमें लगाया।
बिल्कुल, लेकिन वो तो कह रहे थे कि ये भैंसों की डेयरी का इनकम है।
अगर डेयरी से इतना इनकम हो सकता है तो पूरे हिंदुस्तान के लोगों को दूसरे बिजनेस छोड़ के डेयरी इंडस्ट्री में ही आ जाना चाहिए। भैंस पालो और करोड़ों अरबों रुपए की संपत्ति जमा करो। लेकिन जौहर ट्रस्ट में सिर्फ पैसे के हेरफेर की बात नहीं थी, वहां पर दो तीन और मामले थे कि अगर जौहर यूनिवर्सिटी के लिए सरकार की तरफ से आपको तेरह एकड़ जमीन मिली तो उसके बाद आपने सरकार से परमिशन लिए बिना आसपास के गांव के लोगों की जमीन हड़प लिए। तेरह एकड़ के बाद आपने उसको तेईस एकड़ बना दिया और वो तेईस एकड़ जमीन जो दस एकड़ और जमीन ली वो वहां के गांव वालों को धमका के ली और इसलिए वो Azam Khan के खिलाफ है।
बिल्कुल।
अब Azam Khan या फिर फातिमा या Abdullah Azam या फिर Akhilesh yadav की पार्टी के जितने भी मुस्लिम लीडर हैं उन सबको देख लीजिए कि वो किस तरीके की एक्टिविटी में संलिप्त है, कैसे काम करते हैं। पिछले दिनों क्या हुआ था, अबू आजमी के कई ठिकानों पे छापेमारी हुई। ये अबू आजमी कौन है? ये तो Azam Khan जिस तरह से Uttar Pradesh में तांडव मचाए हुए हैं, उसी तरीके से अबू आजमी का पूरा चरित्र महाराष्ट्र जाके पता चलता है कि वहां पर मुलायम सिंह यादव ने अबू आजमी को samajwadi party का प्रदेश अध्यक्ष क्यों बनाया, उसे टिकट क्यों दिया, जो अबू आजमी मुंबई ब्लास्ट मामले का आरोपी था, हालांकि बाद में छूट गया, सबूत नहीं मिले। यहां पर ऐसे कई अपराधी हैं जो सालों तक कानून को तोड़ मरोड़ कर अदालतों में वकीलों का इस्तेमाल करके गलत तरीके से छूट जाया करते हैं। लेकिन मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी तो है, आपके साथ जो लोग खड़े थे, जिन लोगों का इस्तेमाल किया, मास्टरमाइंड बने, उसके लिए आप एक साल तक जेल के अंदर रहे, एक साल तक राहत नहीं मिली थी। फिर अबू आजमी ने कैसे तिकड़ा मिला के बाहर निकलने का रास्ता अपना लिया, लेकिन उसके ठिकानों पर छापेमारी हुई, क्योंकि अवैध कारोबार करता है और उस अवैध कारोबार में 200 करोड़ से ज्यादा की बेमानी संपत्ति मिली। ये बेनामी संपत्ति दूसरे दूसरे के नाम पर फर्जी तरीके से संपत्ति एकत्र करके रखा। जितने भी नेता हैं, ये मुस्लिम नेता जो Akhilesh yadav के साथ हैं, अब यादव नेता जो Akhilesh yadav के साथ हैं, कल क्या होगा कि कल जब कोई यादव नेता पकड़ा जाएगा तो ये धर्म कार्ड के अलावा फिर से आ जाएंगे जातीय कार्ड पर कि ये यादव होने के कारण योगी सरकार उसे प्रताड़ित कर रही है, क्योंकि आपने अपनी पार्टी में 80% मुस्लिम और यादव नेता रखे हैं, और क्योंकि जो आपका पूरा का पूरा आधार ही पहले होता था एम वाई समीकरण आप लेके चलते थे, मुस्लिम यादव को साथ रखो सत्ता पर पहुंच जाओगे, क्योंकि दूसरे जो जातियां हैं और दूसरे लोग हैं वो बिखरे हुए हैं, इन दोनों को समेटो। और बाद में जब आपको लगा कि यादव भी छोड़ रहे हैं, मुस्लिम भी पूरी तरीके से साथ नहीं दे रहे हैं, और इन दोनों के अलावा जो लोग हैं वो इकट्ठे हो रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के साथ जा रहे हैं, तो आपने एक नया फार्मूला लाया, पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक, उसको बढ़ा के रखा। लेकिन अगर आपके साथ जुड़े हुए लोग फर्जी हैं, आपके साथ माफिया लोग जुड़े हुए हैं, तो फिर आपके पार्टी पर जो एक्शन होगा उसमें इन्हीं लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा, सजा मिलेगी। और Akhilesh yadav के पूरी पार्टी जो थी यही चोर लुटेरों से भरी पड़ी है, और ये लोग ही फंड देते हैं Akhilesh yadav की पार्टी को। तो ये जो एक्शन हो रहा है, इसका मतलब है कि samajwadi party का, Akhilesh yadav का अकाउंट सील हो रहा है।
जी।
ये चुनाव में जो इन पैसों का इस्तेमाल होता था, जैसे इत्र व्यापारी की बात है, जो इत्र व्यापारी जिसके यहां से 200 करोड़ से ज्यादा कैश मिला था, गोल्ड मिले थे और ज्वेलरी मिली थी, वो अभी इनकम टैक्स का मामला चल रहा है, जीएसटी में भी मामला चल रहा है और इसकी सुनवाई चल रही है, मीडिया में रिपोर्ट कम है।
बिल्कुल। जी।
दो तीन दिन पहले ही उसकी सुनवाई हुई थी। धीरे धीरे राज खुल रहे हैं कि कैसे वो पॉलिटिकल फंडिंग किया करता था, कैसे उसके लोगों को एमएलसी बनाया जाता था। बिना पैसा लिए हुए Akhilesh yadav ये काम नहीं करेंगे। एमएलसी बनाने के लिए उन लोगों के लिए रेट तय है। यहां तक कि samajwadi party और बसपा पर भी आरोप लग चुके हैं, कई बार आरोप लगे हैं कि ये लोग तो टिकट भी देते हैं पैसा लेकर। हालांकि अब स्थितियां बदल गई, अब इन लोगों के यहां टिकट लेने वालों की कमी हो गई है। लोग ये सोच के जाते हैं कि हम टिकट लेंगे और पैसा भी दे के टिकट लेते हैं तो हार की तो गारंटी है, हारने के लिए कौन पैसा दे के टिकट लेगा। लेकिन Akhilesh yadav ने जो फिर से ये विक्टिम कार्ड खेलना शुरू किया और ये अपराधों में तुष्टिकरण की नीति अपनाई है कि किसी के ऊपर अगर कार्रवाई हो रही है तो इसका मतलब है कि वो मुसलमान है तो कार्रवाई हो रही है, यादव है तो कार्रवाई हो रही है। जैसे प्रेम यादव की बात है, देवरिया कांड में इन लोगों को लगा कि वहां यादव कार्ड खेलना चाहिए तो शिवपाल यादव, Akhilesh yadav सब पहुंचे।
जी। बिल्कुल।
दुबे का परिवार तो इनसे मुलाकात भी नहीं किया इसी आधार पर, क्योंकि जिसको तुम डिफेंड कर रहे हो इतने दिनों से, वहां जाने के बाद एक फॉर्मेलिटी के लिए उस परिवार के पास जाओगे जिसने झेला है, तुम्हारे तांडव को झेला है। ये तुम लोगों के पैदा किए हुए ही माफिया हैं जो इतना मनोबल जिसका बढ़ गया था, जिसका घटते घटते भी अभी कुछ बचा हुआ है और उसको तोड़ने की कोशिश की जा रही है। तो ये लोग जितने हैं Akhilesh yadav के इर्द गिर्द, इन लोगों ने वही व्यवस्थाएं देखी है जो मुलायम सिंह यादव ने चलाई, जो मायावती ने चलाया, या फिर जो व्यवस्था ये Akhilesh yadav ने अपने मुख्यमंत्री के काल में चलाए थे।
जी। बिल्कुल।
तो ये व्यवस्थाओं में परिवर्तन को ये महसूस तो करते हैं, लेकिन उस व्यवस्थाओं में परिवर्तन के साथ चलना नहीं जानते हैं।
जी।
जब नहीं चलोगे तो फिर धाराशायी होगे। वही Uttar Pradesh में हो रहा है कि Akhilesh yadav को लग रहा है कि अभी तो हमारा गठबंधन भी कांग्रेस के साथ फाइनल नहीं हुआ, अगर मुसलमानों को पकड़ के नहीं रखेंगे ऐसे मामलों में भी तो फिर हमारा क्या होगा? तो इसलिए जो अभी अखिलेश ने आरोप लगाया है, सजा की बात कही है, वो सजा का आरोप किसके ऊपर लगाया? कोर्ट के ऊपर लगाया है, क्योंकि MP-MLA कोर्ट ने ये सजा दी है, योगी सरकार पकड़ के नहीं ले गई है। सिर्फ और सिर्फ पुलिस का काम है इन्वेस्टिगेशन करना, उसके रिपोर्ट कोर्ट को सौंपना, सजा कोर्ट से मिलती है। तुम अगर ये कहते कि इन लोगों को जो एफआईआर इसके ऊपर किया गया है वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, तो भी ये माना जाता कि कुछ चालाकी बची है। लेकिन सजा ही इसलिए दी जा रही है क्योंकि ये मुसलमान है, सजा इसलिए दी जा रही है क्योंकि ये यादव है। ये कहना Akhilesh yadav के लिए उसी तरीके से होगा जैसे कि ये पहले से इस तरह के काम कर कर के अपनी फजीहत करवा चुके हैं। पिछले पांच सालों में सरकार गई, दोबारा चुनाव हुआ, 2022 में चुनाव में भी फजीहत हुई, लोकसभा में फजीहत हुई, अब अगले लोकसभा में भी फजीहत होगी, क्योंकि अब लोगों ने समझ लिया है कि ऐसे नेताओं को समर्थन देने का मतलब है कि अपने लिए गड्ढा खोदना।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारियों के लिए।
धन्यवाद।
दरअसल Azam Khan के बेटे Abdullah Azam पर दो अलग-अलग birth certificate रखने का आरोप है, जिस पर जन्म तिथि अलग-अलग दी हुई है। लेकिन फिर भी Akhilesh yadav को आजम परिवार की गलती नहीं दिख रही और वो ये कह रहे हैं कि Azam Khan मुसलमान हैं, इसलिए उन्हें सजा मिली, उनके साथ अन्याय हो रहा है। हालांकि Akhilesh yadav इस मामले में भी अपनी तुष्टिकरण वाली राजनीति कर रहे हैं। फिलहाल के लिए किस्सा यूपी का में इतना ही। देखते रहिए Capital TV uttar pradesh। नमस्कार।